ये Adventist वर्ल्ड रेडियो की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं कार्यक्रम जीवन धारा।
कार्यक्रम जीवन धारा सुनने वालों को मैं स्मिता, हमारा प्यार भरा नमस्कार।
और मैं अमित, हमारा प्यार भरा नमस्कार। Adventist वर्ल्ड रेडियो की हिंदी सेवा में हम आपका स्वागत करते हैं। श्रोताओं, आइए आज प्रसारित होने वाले कार्यक्रमों की जानकारी दे दें। आज होगी पहले स्वास्थ्य चर्चा, इसके बाद एक गीत होगा और फिर कार्यक्रम के अंत में पवित्र बाइबल का संदेश। तो चलिए स्वास्थ्य चर्चा सुनने से पहले सुनते हैं ये गीत।
आने वाला है मसीह अपने लोगों के लिए, आने वाला है मसीह अपने लोगों के लिए। देने वो जीवन अनंत स्वर्ग में, आने वाला है मसीह अपने लोगों के लिए। देने वो जीवन अनंत स्वर्ग में। संसार से मन फिराओ, यीशु को हृदय में बसा लो। संसार से मन फिराओ, यीशु को हृदय में बसा लो। आने वाला है मसीह अपने लोगों के लिए, आने वाला है मसीह अपने लोगों के लिए। देने वो जीवन अनंत स्वर्ग में। आएगा जब वो ऐसा होगा।
जरूरत पड़ने पर एक मनुष्य का रक्त दूसरे मनुष्य को चढ़ाया जा सकता है, लेकिन किसी भी मनुष्य को रक्त चढ़ाने से पूर्व उसकी तथा रक्तदाता के खून की जाँच कर ब्लड ग्रुप का पता लगाया जाता है। यूँ तो दिखने में सभी के खून एक समान लाल दिखाई देते हैं, पर वे एक जैसे होते नहीं हैं। एंटीजन के अणुओं की विभिन्नता की वजह से लोगों का रक्त अलग-अलग होता है। एंटीजन के अणु एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं। अब से कोई 100 साल पहले कार्ल स्टीवर ने ए तथा बी दो एंटीजनों का पता लगाया था। इन एंटीजोनल के अनुसार ब्लड ग्रुप तय किए गए, जैसे ए एंटीजन वाले का रक्त ए समूह, बी एंटीजन वाले का रक्त बी समूह तय किया गया।
इसके कुछ समय बाद वैज्ञानिकों ने पता लगाया कि कुछ व्यक्तियों के रक्त में ये दोनों एंटीजन एक साथ हो सकते हैं। ऐसे समूह को ए बी नाम दिया गया। मज़े की बात यह है कि कुछ लोग ऐसे भी पाए गए जिनके रक्त में ना तो ए एंटीजन पाया गया और ना बी। वैज्ञानिकों ने ऐसे रक्त समूह को ओ नाम दिया। इस प्रकार ब्लड ग्रुप चार भागों में बांटे गए, ए, बी, ए बी और ओ। जिस व्यक्ति का खून लेना है और जिसे खून देना है, दोनों का रक्त समूह एक होना चाहिए। इसका पता लगाने के लिए प्रयोगशाला में जाँच की जाती है और यदि वे मेल खाते हैं, तभी रक्त का आदान प्रदान संभव हो सकता है। बेमेल रक्त चढ़ाने का मतलब है व्यक्ति की मौत। एक परिवार के प्रत्येक सदस्य का रक्त समूह एक दूसरे से भिन्न हो सकता है, जबकि दो भिन्न जाति धर्म के लोगों का खून एक ग्रुप का हो सकता है। चिकित्सा विज्ञान के अनुसार यह सुनिश्चित किया गया है कि जिस वर्ग समूह के व्यक्ति का रक्त किस वर्ग समूह के व्यक्ति को दिया जा सकता है। एक रक्त समूह वाला व्यक्ति ए तथा ए बी रक्त समूह वाले को रक्तदान कर सकता है, किंतु ए बी रक्त समूह वाला व्यक्ति केवल ए बी रक्त समूह वाले को ही अपना रक्त दे सकता है। ओ ग्रुप को यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, यानी ओ ग्रुप वाला व्यक्ति ए बी, ए बी और ओ सभी रक्त समूहों को रक्तदान कर सकता है। इसी प्रकार ए बी रक्त समूह को यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है, क्योंकि यह किसी भी रक्त समूह का रक्त ग्रहण कर सकता है। यानी ए बी समूह वाला व्यक्ति ए, बी, ए बी तथा ओ किसी से भी रक्त ले सकता है, जबकि ए समूह वाले तथा ए से बी समूह वाले बी तथा ओ से तथा ओ समूह वाले से रक्त प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ यह बात ध्यान देने योग्य है कि किसी भी रक्त समूह का रक्त ना तो दूसरे से अच्छा होता है और ना बुरा। रक्त समूह में बंटवारे का रक्त के गुण दोष से कोई वास्ता नहीं होता। बाजार में यानी ब्लड बैंकों में हर रक्त समूह के रक्त की बोतलें तैयार मिलती हैं, लेकिन आमतौर पर वे पेशेवर रक्तदाताओं की ही होती हैं। बेहतर होगा कि घर के किसी सदस्य या रिश्तेदार का रक्त समूह मेल खा जाए तो उसी का रक्त चढ़ाना चाहिए। रक्त चढ़ाने से पूर्व इस बात की जाँच का प्रमाण पत्र ले लेना चाहिए कि रक्तदाता एड्स, पीलिया आदि रोगों से संक्रमित नहीं है। यदि हम विश्व स्तर पर रक्त समूह की बात करें तो सबसे ज्यादा ओ ग्रुप पाया जाता है, जो छियालीस प्रतिशत है। रक्त समूह से ही जुड़ा है आर एच फैक्टर का मुद्दा। यह लाल कण कोशिकाओं में कुछ पदार्थों की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति से होता है। यूँ तो रेसस तत्व कई होते हैं, किंतु डी तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। सामान्य यह तत्व लोगों में उपस्थित रहता है, इसे आर एच प्लस कहते हैं। लेकिन जिनमें यह रेसस फैक्टर नहीं होता, उनके रक्त में आर एच फैक्टर को प्रभावित यानी आर एच माना जाता है। रक्त समूह के साथ साथ आर एच फैक्टर की भी जाँच करनी चाहिए। आर एच पॉजिटिव वाले व्यक्ति को आर एच नेगेटिव वाले व्यक्ति का रक्त चढ़ाने से गंभीर परिणाम हो सकते हैं। तो श्रोताओं, आपने सुना कि किस प्रकार हम रक्त से जीवन भी बचा सकते हैं और गलत समूह वाले रक्त से मृत्यु भी दे सकते हैं। श्रोताओं, आज की इस जानकारी से आप अपने लिए सावधानी बरतेंगे तथा ज्ञान प्राप्त करेंगे। इस उम्मीद के साथ वेल्डन चरण को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
आप Adventist वर्ल्ड रेडियो का जीवन धारा कार्यक्रम सुन रहे हैं। तो आइए पवित्र बाइबल से आत्मिक संदेश सुनने से पहले और एक गीत सुनते हैं।
यीशु तेरा प्यार है कितना महान, पापी को जो देता है जीवन को दान। यीशु तेरा प्यार है कितना महान, पापी को जो देता है जीवन को दान।
प्रिय रेडियो मित्रों, प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आपको भाई मॉरिस माधव का नमस्कार। मित्रों, मसीही जीवन की मुख्य विशेषताओं में एक है कि ये आशा से परिपूर्ण एक जीवन है। मसीही जीवन की विशेषता प्रेरित पौलुस स्पष्ट करता है। विश्वास, आशा और प्रेम ये तीनों स्थायी है। ये तीनों आपस में जुड़े हुए हैं। यदि मसीह जीवन को एक फलदायक वृक्ष से तुलना करे तो प्रेम, जड़, विश्वास, तना और आशा को फल के रूप में तुलना कर सकते हैं। प्रेम में जड़ पकड़कर विश्वास में बढ़ने पर उससे प्राप्त होने वाला फल है आशा। हमारे जीवन को गहराई से अपने नियंत्रण में रखने की एक सामत आशा हम सभी को है। पहला, वो हमें दुनिया के किसी भी परिस्थिति के मध्य स्थिर रहने में मदद करता है। सारी दुनिया निराशा में डूबी हुई है। पृथ्वी और तारों में संभवित खतरों के विषय में ही वैज्ञानिक जगत में चर्चाएँ होती हैं। रोज खबरों में निरंतर बढ़ रहे प्राकृतिक आपदाओं, आतंकवादियों की हरकतें, नित नए रोगों का उद्भव, दुर्घटनाएँ आदि के विषय में सुनते पढ़ते हैं। निराशा, भय और अराजकता बढ़ती जा रही है, लेकिन एक प्रभु संतान अपने विश्वास के द्वारा परमेश्वर की और निराहार अपने भविष्य को देखकर मुस्कुरा सकता है। जब इस तरह की घटनाएँ दुनिया में घटती है, तब हर विश्वासी अपने मन में इस प्रकार कहेगा कि हमारे उद्धारकर्ता यीशु द्वारा अविनाशी देश स्थापित करने का समय निकट आ गया है। ये कितनी मनोहर आशा है। विश्व में बढ़ रही अशांति के घेरे में विश्वासी भी फंस सकता है, लेकिन हर विश्वासी जिसे इस बात का एहसास है कि महिमामय आशा अर्थात मसीह उसके भीतर निवास करता है, ये आशा उसे संसार रूपी समुद्र की ऊँची लहरों की चपेट से बचाने वाला लंगर है। मसीह पर की आशा वर्तमान और भविष्य को प्रभावित करता है।
आज हम मसीह में सुरक्षित हैं। हमारे लिए जीवन दिया हुआ चरवाहा हमारी आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त है। हमारे बच्चों का भविष्य भी उसमें सुरक्षित है। इस आशा के साथ जीवन के ललकारों का हम सामना कर सकते हैं। लेकिन पवित्र शास्त्र की चेतावनी पर गौर करें। यदि हम केवल इसी जीवन में मसीह की आशा रखते हैं तो हम सब मनुष्यों से अधिक अभागे हैं। पहला कुरिन्थियों पंद्रह, उसका उन्नीस वचन। इसका अर्थ यह है, इस जन्म में मसीह पर आशा रखें, उससे भी बढ़कर मृत्यु के पश्चात के जीवन में भी मसीह पर आशा रखें। मसीह पर की आशा मृत्यु के पार अंततः तक पहुंचाती है। यही मसीह जीवन की श्रेष्ठता है। हमें ऐसी योग्यता होनी चाहिए कि हम आशा रूपी दर्पण से जीवन में घटित होने वाली बातों को देख सकें। जब इब्राहिम ने आशा के दर्पण से अपने वायदा के देश को देखा, तब स्वयं मिस्त्री के रूप में परमेश्वर के द्वारा निर्मित नींव डाले गए एक नगर को विश्वास से देखा। उसे पवित्र आत्मा ने इस प्रकार का वर्णन किया है। विश्वास से ही उसने प्रतिज्ञा किए हुए देश में, पराये देश में परदेशी के समान रहकर इसहाक याकूब समेत जो उसके साथ उसकी प्रतिज्ञा के वारिस थे, तंबुओं में वास किया, क्योंकि वो उस स्थिर नींव वाले नगर की बाट जोता था, जिसका रचने वाला, बनाने वाला परमेश्वर है। विश्वास से सारा ने आप बूढ़ी होने पर भी गर्भ धारण करने की सामर्थ्य पाई, क्योंकि उसने प्रतिज्ञा करने वालों को सच्चा जाना। इब्रानियों ग्यारह, नौ और ग्यारह वचन। प्रेरित पौलुस मृत्यु की आशा के दर्पण से देखकर इस प्रकार कहता है, जी तो चाहता है कि कूच करके मसीह के पास जा रहूँ, ये बहुत ही अच्छा है। फिलिप्पियों एक तेईस वचन।
जब एक प्रभु संतान आशा के दर्पण में देखता है, तब उसका जीवन सही दिशा की ओर बढ़ता है। इतना ही नहीं, कुछ भी उसे भयभीत या निराश नहीं कर सकता। विश्वास के द्वारा उसकी नज़रें अंततः की ओर केंद्रित रहती है। ये परमेश्वर के अनुग्रह से हमें मिला हुआ एक बहुत बड़ा भाग है। विश्वास ही से मूसा ने सयाना होकर फिरौन की बेटी का पुत्र कहलाने से इनकार कर दिया। इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिनों के सुख भोगने से परमेश्वर के लोगों के साथ सुख भोगना अधिक उत्तम लगा। उसने मसीह के कारण निंदित होने को मिस्र के भंडार से बड़ा धन समझा, क्योंकि उसकी आँखें फल पाने की ओर लगी थी। जी हाँ मित्रों, आशा में इतनी क्षमता है कि वो हमारे जीवन को नियंत्रित कर सके। दूसरी आशा हमें पवित्रता में अपने आप को सुरक्षित रखने में मदद करती है। हमारी आशा का आधार यीशु का पुनः आगमन, मरे हुए में से जी उठना, मनुष्य के पाप के फलस्वरूप उत्पन्न हुए हर समस्याओं के निदान का पूर्तिकरण यीशु मसीह के दूसरे आगमन में संपन्न होने जा रहा है। ऐसा कोई विश्वासी नहीं होगा जो यीशु मसीह के दूसरे आगमन के विषय में ध्यान करने पर रोमांचित ना हो उठे। यूहन्ना कहता है, हे प्रियो, जब हम परमेश्वर की संतान हैं, अभी तक ये प्रकट नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। इतना जानते हैं कि जब वो प्रकट होगा तो हम उसके समान होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। यूहन्ना तीन, उसका दो वचन। हमें मिलने वाली सबसे बड़ी पदवी है यह है कि उसके सदृश होंगे। ऐसा हमारे विचारों, कल्पना में ना देख सकने तुल्य श्रेष्ठ अवस्था है। यूहन्ना पवित्र आत्मा की प्रेरणा से हमें ये बता रहा है कि हे प्रियो, हमारी आशा का देवी प्रबंध यही है कि हाँ ये कितना बड़ा सौभाग्य है। इस स्वभाव का एक अन्य पहलू भी है। यूहन्ना फिर कहता है, जो कोई उस पर ये आशा रखता है, वो अपने आप को वैसा ही पवित्र करता है जैसा वो है। पहला यूहन्ना तीन, उसका तीन वचन।
आशा से भरे एक व्यक्ति में पवित्र जीवन के प्रति एक जिद होती है। पवित्र जीवन की ज़िम्मेदारी वह स्वयं उठा लेता है। गलतियों को सही साबित करते हुए, प्रयास न करते हुए उन्हें सुधारने का एक मनोभाव उसमें पनपने लगता है। इसलिए इस प्रकार लिखा गया है, अपने आप को पवित्र करना। लेकिन एक बात समझनी चाहिए कि केवल जानकारी होना आसान नहीं है। यीशु मसीह के दूसरे आगमन के विषय में जानकारी होने के बावजूद पवित्र शास्त्र में उन लोगों के विषय में बताया गया है कि जो प्रभु के दूसरे आगमन में उठा लिए जाने के लिए सही रूप में तैयार नहीं है या जागृत नहीं है। इस कारण से मसीही विश्वासियों का बड़ा भाग छोड़ दिए जाने के विषय में ये एक चेतावनी भी है। मेरे मित्रों, मत्ती रचित सुसमाचार पंद्रहवें अध्याय के एक से तेरह तक के पदों में दस कुंवारियों का दृष्टांत हमें यीशु के आगमन के समय के विषय में जानकारी ना होने के कारण सदैव जागते रहने के लिए सचेत करता है। दूल्हे के आगमन की बाट चोहने वालों को बुद्धिमान और मूर्ख में विभाजित किया गया है। निर्बुद्धि अपने को बुद्धिमान समझ सकते हैं। बुद्धिमानों ने जब अपनी मसालों के साथ तेल भी लिया तो हो सकता है कि बाकियों ने आपस में इस प्रकार कहा होगा, इसकी क्या आवश्यकता है? क्या अब इसे भी उठाकर चलना पड़ेगा? मसालों में का तेल काफ़ी नहीं है, इत्यादि। लेकिन वास्तव में बुद्धिमान किसी परीक्षण के लिए तैयार नहीं थे। दूल्हे के आने का सिर्फ़ एक ही अवसर, यदि वो नष्ट हो जाए तो वास्तव में सब नष्ट हो जाएगा। जी हाँ, जब दूल्हा आएगा तो पूरी तैयारी के साथ उसे मिलने का उन्होंने निर्णय लिया। मसालों के साथ एक अन्य कुप्पी में तेल लेना उनके बुद्धिमानी गिनी गई। जब दूल्हे के आने का समय निकट आया, तब लगातार जलते रहने के कारण उनके मसाले बुझने लगी।
बुद्धिमानों ने अपनी कुप्पियों में फिर मसालों में तेल भर लिया। वे दूल्हे से भेंट करने निकले। जी हाँ वे वास्तव में बुद्धिमान ठहरे। जब उन निर्बुद्धि कुमारियों ने अपनी मूर्खता पहचानी, उस समय तक उन्होंने सोच रखा था कि वे जागते रहने, तैयारी में दूसरे से आगे की पंक्ति में है। इसलिए इफिसियों की पत्री में पवित्र आत्मा व्यक्त रूप से हमें स्मरण कराता है। इसलिए ध्यान से देखो कि कैसी चाल चलते हो। निर्बुद्धियों के समान नहीं, पर बुद्धिमानों के समान चलो। अवसर को बहुमूल समझो, क्योंकि दिन बुरे हैं। मेरे मित्रों, प्रभु जल्दी आएगा। हमें तैयार रहना है। हमें ऐसा विचार कभी ना हो कि वो देर करेगा। अपने में ऐसा विचार सुदृढ़ कीजिए कि प्रभु शीघ्र आएगा। आशा में बढ़ते रहना चाहिए। हमारा प्रभु ऐसे समय में आएगा जिसके विषय में हमने शायद सोचा नहीं होगा। इसलिए उठा लिए जाने की अवसर को मात्र एक अवसर के रूप में गंभीरता से ले। ज़िंदगी के हर कार्यों के लिए दूसरा अवसर मिलता है। उसी प्रकार कई बातों के लिए हमें फिर अवसर मिल सकता है, लेकिन कुछ अन्य विषयों के लिए दूसरा अवसर नहीं मिलेगा। प्रभु यीशु के आगमन में उठा लिए जाने का अवसर सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही बार मिलेगा। इसलिए ध्यान पूर्वक पवित्रता आशा के साथ बाट जोते रहे। प्रभु किस प्रकार की कलीसिया को अपनाने आ रहा है, इसका विवरण इफिसियों की पत्री में पौलुस देता है। न कलंक, न झुर्री, न कोई ऐसी वस्तु हो पर पवित्र और निर्दोष हो। पवित्र और निर्दोष कलीसिया का अर्थ है कि प्रत्येक जन पवित्र और निर्दोष हो। इफिसियों पाँचवें अध्याय को पूरा पढ़े। जैसा उसने हमें जगत की उत्पत्ति से पहले उसमें चुन लिया, हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोष हो। परमेश्वर का हमारे विषय में ही उद्देश्य है। इस इच्छा को भली भांति समझकर प्रेरित पौलुस कुरिन्थियों के विश्वासियों से क्या कहता है, उस पर ध्यान दीजिए। क्योंकि मैं तुम्हारे विषय में ईश्वरीय धुन लगाए रहता हूँ।
इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई। तुम्हें पवित्र कुमारी के समान मसीह को सौंप दूँ। परंतु मैं डरता हूँ कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हवा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारे मन उस सिधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए, कहीं भ्रष्ट ना हो जाए। दूसरा कुरिन्थियों ग्यारह, दो और तीन वचन। इसलिए जब आशा हमारे अंदर बढ़ती है तो प्रभु के आगमन के लिए तैयार रहने की जिद भी पवित्र आत्मा हमारे अंदर बढ़ाता जाता है। इस तरह वो पवित्र है। उसी प्रकार यदि स्वयं अपने को भी पवित्र रखने की मनसा हमारे अंदर जागृत होती है तो पवित्र जीवन हमें आनंद प्रदान करने वाली एक बात होगी। मेरे मित्रों, आइए हम पवित्रता की ओर बढ़े। हमारे दूल्हे के आगमन बहुत ही निकट है। हम जाग जाए और आशा से आगे बढ़े, क्योंकि परमेश्वर महान है, वो हमें नहीं छोड़ता। वो चाहता कि हम पवित्र बने, उसके समान और उसके आगमन की तैयारी करें। कि आप तैयार हैं? क्या आप प्रभु यीशु मसीह से मिलने के लिए तैयार हैं? वो जल्द आने वाला है। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम अपने सुनने वाले हर एक श्रोताओं से बात करते हैं, उनसे कहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आपको बचा सकता है, वो जल्द आने वाला है। आइए हम प्रार्थना करें। पवित्र महान जीवित पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद और खुदावंद इस समय के लिए, मौके के लिए जो तूने दिया है। हमें तैयार कर कि हम तेरे आगमन की तैयारी कर सके और परमेश्वर इंतजार कर सके। हमें शक्ति दे, ताकत दे खुदावंद कि हम संसार की तरह ना बने, बल्कि तेरी ओर देख सके, स्वर्ग की ओर कदम बढ़ा सके। इस प्रार्थना को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। मित्रों, आप हमें इस नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है नौ छः आठ नौ दो तीन एक सात शून्य दो, नौ छः आठ नौ दो तीन एक सात शून्य दो। मेरा ईमेल आईडी है Morris A W R at Gmail dot com, Morris M O double R I S A W R at Gmail dot com. हमें आपके पत्रों का इंतजार है। परमेश्वर आपको आशीष दे।
श्रोताओं, हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का यह कार्यक्रम पसंद आया होगा। यदि आपका कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमें अवश्य लिखिए। हमें आपके पत्रों का इंतजार रहेगा। हमारा पता है।
कार्यक्रम Jeevan Dhara, Adventist World Radio post box सत्रह, पुणे चार एक एक शून्य शून्य एक, महाराष्ट्र, इंडिया।
पता एक बार फिर नोट कर ले, कार्यक्रम Jeevan Dhara, Adventist World Radio, post box सत्रह, पुणे चार एक एक शून्य शून्य एक, महाराष्ट्र, इंडिया।
और अब हमारा समय यहीं पर समाप्त होता है। इसी समय इसी मीटर बैंड पर आपसे फिर भेंट होगी। तब तक के लिए मैं स्मिता,
और मैं अमित, हमें आज्ञा दीजिए। प्रभु आपको आशीष दे।
प्रभु आपको आशीष दे।